वाहे गुरुजी का खालशा वाहे गुरुजी की फते गुरु प्यारी गुरु स्वारी पर्मसतकार जोकसा संग जीयो जिमे के गरवानी दा फरमान है रुपे कामे दोस्ती पुखे साधे गंड देखो आद जगातों जो परमेशन ने रचना बनाई है बड़ी खूब सूर्त है इस खूब सूर्ती दे अंदर हरे एक चीज एक दूसरे दे नाड जड़ी है गिया जोड़ जन दी है, मिल जन दी है जे हो कहलो कि एक दूसरे दे नाड जोड के ही जड़ी है ना ओधी परीत बन दिया जमें इस्तरी ते पर्ष दे परीत है गिया लेकन एद अगर बारी पाव देखिए ते बारी पाव जड़ा हना ओखास करके जमें असनों गरवानी के रूपे कम में दोस्ती के रूप दी ते काम दी पाव रूप एस्तरी लेंग ते काम पर्ष लेंग इना दी जड़ी दोस्ती या ए इना चीज़ां दी बारी दखावेत तो ते ज़्यादा नर्पर कर दी या यह जड़ी चीज यहाना यह आद जगा तो चली हों दिया देखो अगर अपां गल कर देयां सत जोग दे होन सत जोग दे बैचेक जो तो समुंदर मन्थन होया ओदे बचो एक लश्मी नाम दे देवी जड़ी सी उपर गठ होई लेकर जड़ लश्मी बार आई सेगी ओधी मंग जड़ी सी पिलना राक्षा ने कीती पर लश्मी ने ना कर देती फिर देवत्या ने कीती देवत्या ने भी लड़ी लश्मी ने ना कर देती फिर भर्मा ने कीती शेव जी ने कीती अखीर विश्नु पगवान दिये दसी बनी क्यों विश्नु पगवान दे सतो गुनी है पाव की है कि एई लश्मी दौत जडी माया है एई माया मन मौनी जीतेत परंपलाया मायात मौनी ते ने कीती जेनठ गौल ली पाया पाव कि ओधी दसी बाण दी है जेदे बच सतो गोणी गोण जड़े है वो ज़्यादा प्रभाव ही नहुन सो विछन उपगवान जड़ा है ना सतो गोण दा परतीक मन्या जन्दा शिप जी जड़े तमागुणी दे एस तरन जड़ा ब्रह्मा है और रजवगुणी दा प्रतीक मन्या जन्दा जी में अमरत बंटन दे समय बचन उपगवाने मौनी दा रूपता आरन कारके सारे रागश जड़े सी उपपरमा आते सी ते दूसरा आप आई भी देख देया के एस्तों बाद ब्रह्मा दिकल कर देया के जड़ा ब्रह्मा देवता है गा देखो के ड़ा बड़ा देवता पाई गर्दा जी ने कथन किता के ब्रह्मा बड़ा खाएंदा पर नाड़ कहता नाब कमल दी नाड़ समाना पर देखो उद बेदय नहीं याً चारे बेद भीकों के रूप जड़ा हना ये नू अथ्यार दे तोर दे उत्ते जड़ा इस्तेमाल किता जानदा है क्यों एक ऐसा मोना रूप होंदा है ये सब रूप नू जड़ा वो काम दी शक्ती जड़ी है वो अपने आप अपने बल खेचन दा जतन कर दी या इस तरह आप शेब जी मरा दे समय भी जड़ी पसमा सोर दी कहानी सोन दे है कि पसमा सोर नो मान बासते भी जड़ा से बिश्णों नो मोनी दा रूप तार ना करना पया तां शेब जीदा जड़ा से उबचा होया सो कैन तो पाविया कि ए जड़ा रूप हना माड़ा नहीं है कि सदा खूब सूर्त होना को माड़ी गल नहीं एक गौड गिफ्ट वा पर गल इनी है कि जो दो असी उसे चीज दी सिमा तो बद बरतो कांदी कोशिश कर दे हैं फिर एक जड़ा रूप है गा एक रूप हो जाता है देखो जिमें गरवानी ता फरमान है रना होई यां बोद्धियां किंडे जड़ियां रना इस तरी लेंग शब्द हैगा पाव किया जड़ियां इस तरी है यां उनने जड़ा रूप जो पाहे गुरुन देता है वो ता गौड गिफ्ट है लेकन इस रूप दे नाड़ उनने चंचल ता जोड़ लिया रना इस रूप दे नाज नकरे करके चंचल हो गियां ते इन चंचला दे बाने के दे मर्द होई शयाद ते मर्द शकारी हो गए जिस करके सारी इस तरी इड़ियां गड़बड हो गई या पाव किया असी वह गुरुन दे रूप नो समझ नहीं सके बस समझ न दा इहुए तरीका है कि अगर जो वह गुरुन चीज बनाई या उस चीज नो अगर असी किसे सीमा दारे दे बेचे ओदा बरताओ करिये ता फेर ता उसी सुखदाई बन जान दिया अगर नो उस चीज दी जो तो असी लंगणा कर दे न दे बरतारे तो सीमा तो वार निकन दी कोशिश कर दे या फे ए जड़ी चीज है गिया ये सारी जो गौड गिफ्ट उस परमेशर वह गुरुन इस मनोखुन देती या फे एक कातक सेद हो जान दी बमारी दी अशकार हो जान दी जो एदी-जड़ी ने वियक्ख्या है गिया वों इस से करके किती जान दी कि इनसान नो शमझन दी लोड है कि इनसान समझे कि अगर वह गुरुन इन दी सुनदर मया बनाई है तो आब किन्ना सुनदर होगा जो मैं एक कोई महात्मा जड़े सेगे एक किसे सुन्दर इस तरी दिवाल जड़े से उत्ता करे सी तो उस इस तरी नियाख्या सेगा कि तुस्सी महात्मा है पर अड़ा यड़ा तकन दा निजरिया है न वो ठीक नहीं है पर महात्मा नियाख्या सेगा कि इन दे बे मैं रूपनों देखके इसे रूप बीचो उस प्रमेशर दे दिदार का रहे हैं कि उसने देखो किनी सुंदर मूर्थ बनाई है तो आब किनना सुंदर होगा इस तरह इस रूप नो देखन दा एक निजरिया जड़ा है वो एक गुर्मक था होना चाहिए दा है इस से करके जड़े गुर्मक पे आ रहा इना चीजां तो उपर उठ जान दिया लेकन दन्यावी बंद जया जना गर्बाणी ने जड़ा है इस करके वो बर्द देता है गा भाणी ने अख्या है गा के पर्त रिया रूप न पिक्खे नितर इस तत रूप Bem आपणी आखबे नाथ एक सेखले जड़ा है लां त प्रहाच सावद हैं एक trip्रों है कियों पर्त रिया रूप न पिक्खे नितर कि तहल संत संग हेत के इन्दे ना फार्क पहा जान्दा जड़ी संतां दी किती संगत तेव उस परमेशर दी प्यार है ना जड़ा कीता टड़ा हेत वा जो प्रेम है उस जड़ा है ना उस गड़ बड़ पहा जान्दी या सो पाव किया आदमी दा जड़ा मनोवल हो हना वो डिक जानदा है गा क्यों जा तक आदमी जड़ा हना वो अपने इस्ट दे वेच अपनी मंजल दे बच पकाना हो जबे ता तक उस नो जड़ा हना एना चिजान तो बहुत ज्यादा बचन दी डोड पेंगी या पर जड़ो अपने इस मक्सद दे बच पका हो गया फिर उन्हों कोई फरक ने पेंगा है क्यों ओस कादर दी जड़ी सुन्दर दा है गया ओदे बचो वो केबल ते केबल उस कादर परमेशर वाही गुरुजी दे दर्शन करता है गा तो इसकर के जरूरी है कि स्वानुइस समझन दी लोड है कि हरیک चीद एक सीमा है अगर चीजों सीमा दी लगना कर दी तो फिर जड़ा हैगा ऊदा जो नतीजजा है का बड़ा कात्क सैथ होंता है जिससे करके स्वानुजidden गर्वानी ने जड़ा समझाया है गा के रना होई यां बुद्धियां मर्द होई शैयाद ते परनाम के लिए की हुए सील संजम सोचपनी खाना खाज शर्म गई कर अपने पत उठ चली नाड़ ए चीज़ां सारी है जड़ियां हो जानी है इससे करके सानू बढ़ी नाखा है के नानक सचा एक है अवरना सचा पाल कि अगर साचे टका है जो अननत है असल दे बेच उह ही सुन्दर है जो परमात्मा है वो अत सुन्दर है कलपना बेच ना ओन बाड़ी जड़ी और शक्ती जो सदा बहार है गिया असल दे बेच उह ही मोनी है मोहन मोह दिया मन मेरा उह ही मननो मोह दिया है असल दे बेच बग करता है कि एक वाच्णा सगया वो इस बिहार दे अलाके ददा सगया उपना शाष्छे करता ह någonting जद बंगाल बिहार इन अलाके दे उत होए अविजोद अपना राज करता हtal दा सी ते महतमा दास दे कि वो ते एक जोड़ी राणी सभी बड़ी संदर सगी तो उस राजह ने ऊस राणी दे वासद एक बक्रा जड़ा से मखाल बना रखे आ सी और खासकर करे उन्हें होकम कीता सागा कि कोई भी मर्द जड़ा न उस मखाल वाल ना जावे तो तो धे जन्य इन गोलीयां दसीयां जान जो और उस ने ऊस राणी दे फाजित वासते जनने वरकर लाए सी वो सारी जड़े वरकर से गए वो इसतरी बेंग दे लाए है तो राजा जड़ा सेगा वो सराणी दी संदर्दा दे उते इन्ना काहली होनदा सेगा कि उन्हे जड़े है राज़ पाग दे काम हागया उना नून नपटॉन वास्ते जड़ा सगा वो फुर्स तरजी से मेल दी क्यों के वो राणी दे रूप दे बेच इना कायल हो जान दा सी तै जादा समा वो से राणी ना बता के खोश रहन दा सगा देखो कुदरत दा कनून की है कि पाई हर एक चीज एक सीमा दे बेच है पाव की जड़ा मनुख दा जड़ा जनम हो इस वास्ते वाही गुरुन कीता के मनुख अपने फरजा नू पशाने खास करके राजे नू अपना राजबाग चलोन वास्ते परजा न सुख देन वास्ते जड़ा है ना वो बहुत सारे त्याग करने पेंदे पड़ जड़ा राजा सगा हो अपनी राणी दे रूप दा शकार हो गया जड़ शकार हो गया थे परजा दे कम बलों काटते आंदेन लगा केंदे जड़ा सगा ओ नेम कुदरत दे कनून दा ऐसा होया के जो दो राजा जड़ा सगा ना सीमा तो बद उस राणी दे पास रहन लगा तो ओ जड़ा राणी दा सरीर सगा केंदे ओ सरीर दे उपर जड़ा सगा पर जू जो राजा लाज करूंदा सी अपनी राणी दा तो तो रोग जड़ा सी उ कटन दी जगा बदन लग पया से अखेर जड़ा सी बदा बदा ऐसा होया कि ओ जड़े चिटे दाग राणी दे स्रीर दे चेरे दे सारे पास से जड़े से ओ पूरी तरह फैल लगा है तो उन पास से गा ओ जड़ा लगन से गा जगदम टूटे कियो जद रूप ही नहीं रहा तो फेर जड़ा है गा ओ राज दा जो काम पाव से गा ओ ता अपने आपी पिछे हड़ जाना सी पिछे खत्म हो जाना से गा सो समा इस तरह दा आया कि राजा जिस जमें पहले टेम उस लगा मन पेचे बचा रही कि जड़ी बमारी मेरी राणी नो लगई या कि ते मैंनो न लगई जबे कि ते मैंना कोड़ दे बमारी दे जड़ा है गा ओ असर दे हे ठा जमा इस करके राजा जड़ा से गा ओ दूर चला गया जा दूर चला गया हून राणी दे मान दे बचे बीती के राजा जो तो मेरा रूप सेगा मेरी परजवानी सी वो स्टम्ट मेरे को रह के ज़्यादा खुश रहिंता सेगा पर होन में नो कदी भी जड़ा हैगा अपना मूँ ने दखालता में तो कोहां दूर चलिया गया हैगा इस करके राणी दे मान दे बच्छा न बड़े किसे ऐसी जगह जा कि जड़ी खुद कशी करके अपने आपने अपने समावत कर लें क्यों किसे टेम मेरी राज दे पे चड़ता सेगी मेरा दबदबा सेगा मेरा हुक्म चलता सेगा मेरी हरेगल राजा मानता सेगा पर आज समाव हो आ गया कि जो तो मैं बेलकुल अकली रह पाटम सेल्ग सोभशवशन मेइध नेरे पाण है, तो पाणी दाड़ जनने भी एंदे मखातम सेल्गां करदी ते इस करके होवे ना होवे के मैं उससे ही स्रोबर तला दे बिचे ढ़े ने शाड मारके अपनी जड़ी हत्या कर लगा, देखो जद राणी जड़ी सी बिचो बिचो जंगल दे उस तलाब काड़ दे उत्ते पहुंची, ते जद पहुंची या ते उत्ते जड़ी साधू से के रात नो इसनान करके उससे ही काड़ दे उपर बैठके बंदगी कर रहे सी, जद उना साधू आ नो जड़ी राणी दे उन दी पनक पई, ते साधू नो पता लगया भी जड़ी राणी है गिया, जड़ी तलाब दे बिचे खुद कशी करन बास्ते आ रही है, ते फिर उत उनलाब दे वाए ते पन्दू नो पुद्सक्रा कर दे आ रहे है थाया नो इससे ही दे लाणी दे ना भी दे खुद कशी कर नीदि दू है लॉड नो लूडब कैसी दूड़ी चाही हो गया, लूसरी दे अन पनी दों से ह्लाई़ धाया बना साथ्टे नो न जड़ी था葉 क नहीं मैं एड़ी पपन हैगी हैं कि मैं अपने रूप दी को वर्तों करके अज जड़ा हैगा एड़ा असाय दुक सह रही हैं ते मैं जीना नहीं चौन दी इस करके मैं हना इससे ही तलाव दे पिछ शाल मारनी है ते मैं किसे होर पास से नहीं जड़ा पर सादू उनु कहन पर आगा मना करें। जाद महात्मा ने इस तरह वो सराणी नो समझाया थी फिर राणी दे गल्द पर समझाया आगए थी कि गल्द ता बेलकुर ठीका कि अगर मैं तला मार देती या ते जड़ा दोश हैगा मेरे ना जड़ा जोड़ जाएगा। फिर उने जड़ा सी चीक पक आगा महात्मा के बेंटी कीती के मैं मरना ते चोंद या दसो मैं की करा। मैंनो कोई पुश्टा मैं मैंनो रख़दा ने पर मैं ये सुने हैगा के जड़े साथू दी शार्न चे आजान दे संगा चे आजान दे ये साथू जान वा उना दी रखी कर दे जाद ओसराणी ने बड़ी अधी इंता दे नाल उना महात्मा दे गयार जिकीती फिर दस दिया के उना महापुर्खन वो सराणी ते तरसा गया तो ओ कहन लगे के इन्दे देवी गलता तेरी ठीक है गया आज तूं बाद अगर तूं एक प्रान करें तो तेरी जिंदकी बदल साके दिया जद म महात्मा ने उस राणी नो एक अलाकी सी तराणी दिया अखांच चाम कागे सी उना ने फिर महात्मा नो पुछा से कि दसों में नो की करना चाही दा है फिर ओ कहन लगे कि आज तूं बाद ए जड़ा सरीर तूं राजे नो पेश कर दी सेगी ते इजियस सरीर दी तूं सहप अरपन करूँगी ना के जड़ा हैगा वो काम वाशना करके राजे नो अरपन करूँगी देखो जदो महात्मा ने बचन कैसी तो फिर ओ राणी दे नमाग दे बेच जड़ी सिवा गया सी के गल महात्मा दी बेलकुल ठीक है गिया मैं जिन्दगी बेच कोई भी परुपका दा काम ने कीता केबल राजे नूर जोन वास्ती अपनी जंदगी सारी खत्म कर देती है गिया तो फिर ओ राणी ने जड़ा सगा बचन कीता सगा के मैं आज तो बाद ए स्रीर साधू सांतां दी सेवा वेच ते लोकां दी पलाई दे बास्ते जड़ा है ना ओ खर्च भी इस्तेमाल करूँगी बस जदो ने बचन वा कहा थे मा पर खोनों कहन लगे के बेटा देख तलाब होईया पर तेरी पावना दा फार्क वा पहलना तो जड़ा शाल मारनी सी इस तलाब दे बिच ओ अपनी जड़ी दूसरी पावना सेगी के मैं मजबूर हो के दुखी हो के बमारी तो इस तलाब दे बेच खोद कशी कर रही है पर ओधा दुख जड़ा सेगा तेरे उते जड़ जड़ना सेगा पर हुण तेरी पावना ये है कि मैं जड़ा जड़ो इस से ही तलाब दे बिच इशनान करूँगी तां ये जड़ा स्रीर है जड़ा महातमा दे जड़े से ओन्हों असी सिदिती ओसे ही राणी ने ज़ाद ओसे ही तलाव दे बैच छाल मारी ज़ाद टुब की मारी ज़ाद बाहर निकली ता बस फेर की सी ऐसा करिश्मा होया कि ओधा जड़ा रूप सी ओपहले रूप नाळूंब कैई गुणा तेज संदर रूप जड़ा से ओब बन गया सी जड़ कई गुणा संदर तेज रूप जड़ा सी ओधा दिब रूप बन गया सेगा और राणी अपने अपने अपनों देखके जड़ी सी ओहरान हो गई चकरत रह गई एक में हो गया और खीर उनों पता लगया कि सब महाँ पर खान दी किरपा दा साथ का इस से तलावदा पानी जड़ा वो अमरतबरगा है गा जिते महात्मा शनान करके रब दे नाम दी अवादत कर दे बंदगी कर दिया पिर देखो उस राणी ने महात्मा देखके बेंती की थी किती कि मैं आप जी दे इसे ही आश्रम देवेच सदा सेवा करनी चाओं दी आँ पर महापुर्खा ने उस राणी नो अख्या सगा कि नहीं ही राणी होन ए जड़ा तेड़ा रूप है तेन्नो जो उस नरंकार अकाल पुर्ख ने देता है गा बस होन इस से ही रूप दीड़ी वर्तों है गिया तू लोक के कल्यां दे हितां दे बेच कर तो अपने राज द बेच बाफ से चले जा देखो महापुर्खा देखे है ते जड़ राणी जड़ी से अपने राज मेल देबेच द्वारा गई या जो ही लोका ने उस राणी दा चेरा देखा सब हके बकी रह गी कि वही राणी या जे दे चेरे नो श्रीर नो कोड हो गया सगा बस ए जड़ ख़बर से गी उस राणी दे संदरता दी जड़ राजे तक पहुंची या ते राजा जड़ा सी उससे टाइम जड़ा सगा और राणी दे महल चे पहुंची या पर राणी ने देख दिया जड़ी सी राजे ने रोक के एग अला किया कि जो पहली मेरी संदरता से गी वह पात्मा ने मैंनों लोक कल्यान दे कमा दे वास्ते देती है, ना के आप दे वास्ते देती है, जाद वो राणी ने सिद्ध तोरते राजे नो सारी साफ गाल दसी सी, फिर राजे ने भी जड़ी सी, हुमान दे बैचे राणी नो ये गालाख देती सी, के गाल ते री बलकुर कि मैं सुंधरता दी सीमा जडी सी, उसनों समझने सक्या, पर अज मैंनों जडा इस गाल दास होया, बजा कि तब असे इपनाantedों दallahi जनता दे कलियान दे इप Przyदा दिया राजे ने जडा अपना राज पाग सेगा, उपने बड़े लड़के नू संब केत His发 जे राणी नाड म जीवन बताया पर ओजड़ा जीवन से गा ओपिलना राज पाग दे पोग बलसां दे जो अनांद सी खेड़े सी उना तो बेलकुल बपरीत एक ऐसे सुख अनांद दे विच जड़ा सी ओबतीत होया जेसनों गरवाणी ने आख्या है के सुख नाही रे हर पगत बेना के दुन इससे करके सनु बाणी ने आख्या के अनांद अनांद सब को कहे अनांद गुरते जानिया जानिया अनांद सदा गुरते किरपा करे प्यारिया कर किरपा किलब खकटे ग्यान अंजन सारिया अंदरों जन का मो तूटा तिनका शब्द सचे सवारिया कहे नांक एहो अनांद ह आनन्द गुरते जाने हैं, सो दस इनने ही बचना संजा करदा है, खेमा दाजा जाचिक है जी, हुँनिया व्यांत पुलना चुकां जी, खेमा बक्षनी सो फते बलाओ, वाही गुरुजी का खलसा, वाही गुरुजी की फते